एजी और समाल साइज एजुकेशनल और इंप्रमेशनल वीडियो के लिए हalahा चैनल सब्सक्राइब करें नीचे दिएगे रड़ सब्सक्राइब के बटन प्र क्लिक करें और साध दिएगे वेल आइकान पे क्लिक करें साथ के आपको हमारी वीडियो मिलती रहें तो चले स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में आपको बताहूंगा चर्ड़न रेट और कन्वर्जन रेट का बेसी कुंसेप्ट बेसीक लॉजिक इजी वे में एक्जेम्पल के साथ तो सबसे पहले है चर्ण रेट कंसेप्ट से पहले डाफिनिशन को रीड का लेते हैं इन्वर परसंटेज रेट आट विच क्टमर स्टॉप लीव सब्सक्राइबिंग टु आ सर्विस और इंप्लॉईज लीव आ जॉब चर्ण रेट जो होता है एन्वर परसंटेज रेट रेट होता है मतलब हर साल का एक परसंटेज रेट होता है जो उस company को ब्रैंड को leave कार देते हैं चोड़ देते हैं या रुक जाते हैं उसकी चीजों को खरीद कर खरीदना buy करना उसकी service को लेना तो इसका एक पहलू यह हो गया दूसरा पहलू जो है कि कितने परसंट ये show करता है कि कितने परसंट जो employees हैं हर साल job को छोड़ते हैं आगे है conversion rate the rate at which your customer complete a conversion step जो conversion rate होता है यह हमें बताता है कि customer जो है कितने परसंट जो है Convergence step मतलब Convergence हमारी product को Convergence rate जो होता है मोस्ली इंटरनेट पे जो visit जो website होती है company की उसमें हमें यह show करवाता है कि कितने परसंट जो visitor हैं आए हैं कितने परसंट visitor हर साल annually smi annually monthly है कितने परसंट लोगों ने हमारी site का visit किया है मतलब 60 किया है और उसमें कितने परसंट, लोगों ने खरीधा है , कितने परसंट, लोगों रिखा लोगों ने उस चीज को buy किया है, visit कर र के on conversion rate conversion rate दिबारा से बताता हूं कि आपको मैंने एक site की example दिया है कि website होगी एक company की website है जो चीजें बीचती है online amazon लगा ले तो वो हमें show करती है कि कितने percent visitor आये इस site पर और कितने percent visitor ने इस site से चीजों को buy किया तो इसी तरह जो company की products होती है services होती है वो उसमें conversion rate शो करता है कि कितने percent लोगों ने company के brand का visit किया या कितने percent लोगों ने market टीवी पर जो एड़ चली इंटरनेट पर जो एड़ चली वीजिट की और कितने percent लोगों ने उस एड़ से मतासिर होकर हमारी sales में कितना जाफा आया कितने लोगों ने कितने पर से लोगों ने चीज़ों को बाय किया तो ये भी चीज conversion rate से पता चलती है I hope आपको इन दोनों का basic logic basic concept पता चल गया होगा वीडियो चिल गया हो सब्सक्राइब और लाइक करना मत बुलिएगा गुडबाइ